तो दोस्तों, ऐसा फिनोमिना आप सभी ने घर में ऑब्जर्व किया होगा, जो आपके घर में बल्ब लगा हुआ है वो एकदम से डिम और एकदम से ब्राइट हो जाता है, वो भी कुछ सेकंड्स के लिए। तो ऐसा आपको क्यों देखने को मिलता है, हम यही बात इस वीडियो में क्लियर करेंगे। जब भी आप कोई हैवी लोड घर में ऑन करते हैं, जैसे air conditioner, heater, motor, geyser, तो एकदम से वोल्टेज में फ्लक्चुएशन आती है। तो इसी कारण जो बल्ब है आपका एकदम से डिम और एकदम से ब्राइट देखने को मिलता है। तो इसको समझने के लिए मैंने एक बहुत ही सिंपल सा सर्किट बनाया हुआ है, इसको हम प्रैक्टिकली समझेंगे ये फिनोमेना होता कैसे है, ठीक है। तो एक साइड में मैंने न्यूट्रल और फेस एसी सप्लाई 220 वोल्ट कनेक्ट की हुई है, साथ में मैंने एक लैंप और मोटर को पैरेलल में कनेक्ट किया हुआ है, ठीक है। मोटर के साथ मैंने एक स्विच लगाया हुआ है। तो यहाँ पर जो सर्किट डायग्राम है इसमें तीन पैरामीटर्स ध्यान में रखने हैं, एक वोल्टेज, एक करंट और एक रेजिस्टेंस। तो सबसे पहले जो मैंने यहाँ पर लैंप और मोटर लगाया हुआ है, लैंप की रेजिस्टेंस और मोटर की रेजिस्टेंस को कंसीडर करेंगे हम, फिर हम कैलकुलेशन करके बताएंगे कि जो लैंप है वो डिम और ब्राइट क्यों हो जाता है। लैंप की जो रेजिस्टेंस है वो हम सपोज करते हैं यहाँ पर 110 ओम, ठीक है। मान लीजिए लैंप की जो रेजिस्टेंस है वो है 110 ओम, मोटर की जो रेजिस्टेंस है वो है 44 ओम। जो रेटेड करंट है मोटर ले रही वो है 5 एम्पियर, लैंप का जो रेटेड करंट है वो है 2 एम्पियर। तो दो पैरामीटर मैंने जहां पर लिख दिए हैं, एक रेजिस्टेंस और एक करंट। तो तीसरा रह गया वोल्टेज, वो हमें पता है क्योंकि जहां पर जो पैरामीटर्स हैं कुछ पैरामीटर परमानेंट हैं, कुछ पैरामीटर टेम्परेरी। जहां पर देखिए जो लैंप की रेजिस्टेंस है वो परमानेंट है, मतलब ये फिक्स्ड रेजिस्टेंस है। जहां पर मोटर की जो रेजिस्टेंस है वो भी फिक्स, और जहां पर जो वोल्टेज है ये भी फिक्स ही रहेगी। तो चेंज क्या होगा, चेंज होगा सिर्फ करंट, ठीक है। तो जहां पर हम एक सिंपल सी कैलकुलेशन करेंगे, ओम्स लॉ का आप सभी को पता होगा, V is equal to I R, okay. जहां पर जो वोल्टेज है वो हम अब मेंशन नहीं करेंगे, बट अगर हम लैंप को कंसीडर करें, जहां पर जो लैंप करंट ले रहा है वो है 2 एम्पियर और जो रेजिस्टेंस है इसकी वो है 110 ओम। अगर हम इसको कैलकुलेट करें तो जहां पर वोल्टेज मिलेगी 220 वोल्ट। ऐसे ही अगर हम मोटर की कैलकुलेशन करें तो हमें वोल्टेज सेम मिलेगी 220 वोल्ट, बट हमें देखना है कि इसमें क्या हो रहा है जिसकी वजह से ये लैंप ब्राइट और डिम हो रहा है। तो जहां पर अगर हम स्विच को ऑन करते हैं, नॉर्मल कंडीशन पर मोटर 5 एम्पियर लेगी करंट, तो जहां पर देखिए इसकी जो वैल्यू है जहां पर V is equal to I R, again मैं इसे रिपीट करने वाला हूं, जहाँ पर मैं अगर सेम वैल्यूज फिल करूँ, अगर नॉर्मल कंडीशन पर मोटर 5 एम्पियर ले रही है, इनिशियल कंडीशन पर ये 6 एम्पियर लेगी, इनिशियल कंडीशन पर ये 6 एम्पियर लेगी, तो ये वाली वैल्यू मैं जहाँ पर अब फिल करूँगा सिक्स इंटू फोर्टी फोर, तो जहाँ पर मुझे क्या वैल्यू मिलेगी, जहाँ पर मुझे प्लस 220 वोल्ट मिलेगी। पर मैं पहले ही बता चुका हूँ यहाँ पर हमें जो वोल्टेज है वो फिक्स चाहिए, क्योंकि ये होती ही फिक्स है, इसको हम चेंज नहीं कर सकते। हमारे घर में जो 220-30 वोल्टेज आती है वो हमेशा कांस्टेंट रहती है, वो ज़्यादा नहीं होती ना कम ही होती है। तो जहाँ पर जो वैल्यू आएगी वो आएगी 264 वोल्ट। तो जहाँ पर वोल्टेज चेंज आ रहा है, जहाँ पर वोल्टेज चेंज आ रहा है तो जहाँ पर जो एम्पियर रेटिंग चेंज हो रही है, इनिशियल कंडीशन में 6 एम्पियर जो मोटर ले रही है, जहाँ पर जो रेटेड करंट है वो 1 एम्पियर रह जाएगा इनिशियल कंडीशन में। तो जहाँ पर अगर 1 एम्पियर करंट रह जाएगा तो हमें जो वोल्टेज मिलेगी वो 110 वोल्ट मिलेगी। एज ए कैलकुलेशन मैं आपको एक बार करके भी दिखा देता हूँ। जहाँ पर मुझे सिर्फ इस एम्पियर रेटिंग को चेंज करना है, जहाँ पर मुझे सिर्फ 1 फिल करना है, तो मुझे वोल्टेज मिलेगी 110 वोल्ट। तो वोल्टेज ड्रॉप हो रही है इनिशियल कंडीशन में जब हम मोटर इंडक्टिव लोड को ऑन कर रहे हैं तो यहाँ पर वोल्टेज ड्रॉप हो रही है, तो यहाँ पर आपको वोल्टेज ड्रॉप मिल रहा है। इसकी वजह से ये लैंप इनिशियल कंडीशन में डिम होगा, फिर से ब्राइट होगा, वो कुछ सेकंड्स के लिए। तो एक्चुअल में देखिए एम्पियर रेटिंग चेंज हो रही है लैंप की, बट एज ए रिजल्ट हमें वोल्टेज भी कम मिल रही है। तो कम होने की वजह से ही ये बल्ब बहुत ही डिम हो जाता है। जहाँ पर जो मोटर है वो इनिशियल कंडीशन में 6 एम्पियर लेगी, तो फिर से वो अगेन 5 एम्पियर करंट लेना शुरू कर देगी। तो यहाँ पर जो एम्पियर फिर से 2 एम्पियर रह जाएगा और ये लैंप पूरा ब्राइट ग्लो करना शुरू कर देगा। आई होप कि आपको ये सर्किट बहुत ही अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे इस चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को शेयर, लाइक जरूर कीजिएगा। Thank you.